इमांदार व्यक्ति की ये चार पहचान नमबर एक इमांदार व्यक्ति को गुस्सा बहुत जल्दी आता है नमबर दो इमांदार व्यक्ति हमेशा सच बोलता है इसलिए लोग उसे बुरा बना देते हैं नमबर तीन इमांदार व्यक्ति के दोस्त बहुत कम होते हैं नमबर चार इमांदार व्यक्ति दिखावा बहुत कम करता है अगर आप मेरी बात से सहमत हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में राइट टाइप करें ये चार बातें हमेशा याद रखें पहला कितनी भी महंगी गाड़ी में घूम लो अंतिम यात्रा तो बास से बनी अर्थी पर ही करना पड़ेगा यहीं जीवन का सत्य है दूसरा जीवन में जो बात खाली पेट और खाली जेब सिखाती है वो कोई यूनिवर्सिटी या शिक्षक भी नहीं सिखा सकते तीसरा पानी अपना पूरा जीवन देकर पेड़ को बढ़ा करता है इसलिए शायद पानी लकड़ी को डूबने नहीं देता चौथा जीवन में पैसे के साथ व्यवहार भी कमाईए क्योंकि शमसान में चार करोड नहीं चार लोग ही छोड़ने जाएंगे बात अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें मैंने कभी भी किसी मर्द को औरत से महंगे कपड़े पहनते हुए नहीं देखा हालांकि मर्द कमा रहा होता है लेकिन वह यह सोचता है कि उसकी बीबी अच्छे कपड़े पहने उसके बच्चे अच्छे कपड़े पहने फिर भी कुछ औरते अपने पती को ताना मारती है कि तुमने मेरे लिए किया ही क्या है तुम मेरे लिए करते ही क्या हो तो मैं ऐसी औरतों से एक बात कहना चाहती हूँ कि दो मिनट किसी विधवा औरत के पास समय बिता कर देखिए आपको पता लग जाएगा कि वह कैसा महसूस करती है अपने पती के बिना इसलिए आप अपने पती का इज़त कीजिए और उसे भी उतना प्यार दीजिए जितना वो आप से करता है एक लड़की ने अपने सास ससुर को अपने पती और घर से अलग करके अपनी मा को फोन किया और कहा कि मा एक खुशखबरी है आज मैं और मेरे पती अपने सास ससुर से अलग हो गए है हमने अपना एक अलग घर ले लिया है और अब हम वही रहते हैं तुम जल्दी से फोन मेरे भाई को दो, ये खुश खबरी मुझे उसे भी देनी है। तब उस बेटी की माँ की आँखों में आंसु आ गए। और उसने नम भरी आवाज में बस इतना ही कहा, कि बेटी, तेरा भाई भी अब मुझसे अलग हो गया, और उसकी पत्नी के साथ उसने भी अपना एक अलग घर ले लिया है। आप क्या समझें? कमेंट करके जरूर बताएं।